Academy स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ेंगे। क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि how to identify non aromatic compound. यहाँ पे आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर आपको फोर कंपाउंड दिए गए और आपसे पूछा गया है कि इनमें से आपने बताना है कि कौन सा जो कंपाउंड है वो नॉन एरोमेटिक है। तो सिंपल सी बात है कि नॉन एरोमेटिक के लिए सबसे जो सिंपल पॉइंट है जो आपने ज़हन में रखना है, जिसकी मदद से आप आइडेंटिफाई कर सकेंगे कि उसके अंदर कॉन्जुगेशन होना ज़रूरी है। और कॉन्जुगेशन क्या होता है? कॉन्जुगेशन जैसे कि पहला कंपाउंड को देखें फिर डबल बॉन्ड के बाद फिर क्या आ रहा है, सिंगल बॉन्ड आ रहा है, फिर से डबल आ रहा है, फिर सिंगल आ रहा है, फिर डबल, फिर सिंगल। इसको बोलते हैं कॉन्जुगेशन, यानी कि डबल बॉन्ड के बाद सिंगल और सिंगल के बाद फिर से डबल बॉन्ड आना चाहिए, इसको बोलते हैं कॉन्जुगेशन। और देख सकते हैं इसके अंदर अंदर कॉन्जुगेशन है तो ये कभी भी नॉन एरोमेटिक नहीं हो सकता। उस पर दूसरा कंपाउंड देखें तो उसके अंदर भी आप देख सकते हैं डबल सिंगल डबल सिंगल, आगे डबल फिर सिंगल। इसी तरह अगर इस साइड को आते हैं तो double single single double single, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि इस कंपाउंड के अंदर भी कॉन्जुगेशन मौजूद है, तो इसका मतलब ये वाला कंपाउंड भी कभी भी नॉन एरोमेटिक नहीं हो सकता। उसके बाद तीसरे कंपाउंड की बात कीजिए तो आप देख सकते हैं उसमें भी क्या हमारे पास दो सिंगल बॉन्ड तो हैं, लेकिन आगे जो सल्फर आ रहा है उसके पास एक लोन पेयर भी होता है, ठीक है। तो जिसकी वजह से सिंगल बॉन्ड के आगे या तो लोन पेयर होना चाहिए या नेगेटिव चार्ज होना चाहिए या पॉजिटिव चार्ज होना चाहिए, तो उसमें कॉन्जुगेशन होती है। तो अगर आप लोग इसमें कंपाउंड देखें, ये वाला कंपाउंड देखें चौथे नंबर वाला डी, तो इसमें आप देख सकते हैं डबल बॉन्ड के बाद आगे सिंगल है, सिंगल के बाद फिर से डबल, लेकिन यहाँ पर कोई भी ऑक्सीजन या सल्फर या नाइट्रोजन एटम नहीं है। तो इसका मतलब दो single bond at a time आ रहे हैं, तो इसके अंदर कॉन्जुगेशन नहीं है। मैंने ये बताया था कि अगर किसकी अंदर कॉन्जुगेशन ना हो तो वो वाला कंपाउंड नॉन एरोमेटिक होता है। तो इसका मतलब इस कंपाउंड के अंदर कॉन्जुगेशन नहीं है, तो इसलिए ये वाला कंपाउंड क्या होगा, नॉन एरोमेटिक होगा। तो ये आज की वीडियो थी, उम्मीद है सारे बच्चों को वीडियो अच्छी लगी है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरा चैनल Chemistry Academy सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक।